चलिए बच्चा सबको गुड मॉर्निंग। आज की class जो एडिटोरियल की class है, इसके अलावा सिर्फ दो क्लासेस होंगी क्योंकि घर पे थोड़ा रेनोवेशन का काम चल रहा है। तो जो अदर बैच के बच्चे हैं ध्यान रखेंगे कि सिर्फ दो क्लासेस होंगी, जो दोनों फाउंडेशन बैचेस हैं उनकी क्लासेस होंगी, ठीक है। तो ये सूचना थी बाकी बच्चों के लिए। और एडिटोरियल अपना हम लोग शुरू करेंगे आज का। सिंटेक्स एनालिसिस I hope सबने करके रखा होगा। सिंटेक्स एनालिसिस या फिर पार्सिंग जो होती है वो प्रतिदिन का टास्क है, ये हम कल भी बता चुके थे। सो I hope सबने ये काम करके रखा होगा। आज का जो एडिटोरियल है, एडिटोरियल का नाम है कन्वेंशनल डिसोनेंस, ठीक है। तो यहाँ पे कन्वेंशनल वो परंपरागत वाला कन्वेंशनल नहीं है, यहाँ पे कन्वेंशनल जो है उसकी मीनिंग हम समझा देते हैं। कई बार क्या होता है कि आपको कल्चरल कंटेक्स्ट भी पता होना चाहिए। कल्चरल कंटेक्स्ट कहने का मतलब है कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो किसी खास क्षेत्र विशेष को लेकर के या किसी खास परिस्थिति में ही क्या रखते हैं, मीनिंग रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि कन्वेंशन मतलब होता है मीटिंग, उससे रिलेटेड ये कन्वेंशनल शब्द है, ठीक है। है तो ये एडजेक्टिव ही, और जो डिसोनेंस है वो आपका यहाँ पे क्या है, नाउन की तरह इस्तेमाल हुआ है, लेकिन यहाँ पे यहाँ पे डबल मीनिंग लेके जा रहे हैं, ठीक है। तो कन्वेंशनल का मतलब होता है एक तो परंपरागत, कुछ ऐसा जो हमेशा से चला आ रहा है, और दूसरा होता है something that is related to a convention. ध्यान रखिएगा, नेचुरल का मतलब होता है रिलेटेड टू नेचर, उसी तरह से कन्वेंशनल की मीनिंग होगी रिलेटेड टू कन्वेंशन। तो अभी अमेरिका के चुनाव को लेकर के पूरा एडिटोरियल है। अमेरिका में दो पार्टियां हैं, एक है आपकी रिपब्लिकन, दूसरा डेमोक्रेटिक। वहाँ पे द्विदलीय पद्धति है, वहाँ पे दो ही पार्टियाँ होती हैं। तो दोनों पार्टियों ने चुनाव से पहले क्या है, अपनी एक मीटिंग रखी जिसमें सभी नए पुराने बड़े बड़े नेता आते हैं। इस मीटिंग को कन्वेंशन कहते हैं। तो कन्वेंशनल डिसोनेंस का दो मीनिंग निकलेगा, एक तो परंपरागत डिसोनेंस का मतलब था लैक ऑफ अग्रीमेंट यानी मतभेद, और दूसरा हो सकता है कि कन्वेंशन में जो मतभेद सामने आया हो। तो कई बार क्या होता है कि थोड़ा कल्चरल कंटेक्स्ट भी पता होना चाहिए, अदरवाइज़ क्या है जो हम लोग परंपरागत मीनिंग है, जो डिक्शनरी मीनिंग है, उसी को लेकर के क्या है चलेंगे। तो यहाँ पे कन्वेंशनल के दोनों मीनिंग है और दोनों ही मीनिंग सूट करती है। जब एडिटोरियल पढ़िएगा तो ध्यान दीजिएगा तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। Thank you Pallavi बच्चा। चलो देखा जाए, ट्रम्प आपका नाउन है, इज आपका यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब है, डेलिबरेटली आपका एडवर्ब हो जाएगा, जानबूझकर, एलिनेट वर्ब है, सॉरी, वर्ब का चौथा रूप है। माइनॉरिटीज़ आपका नाउन है, प्लूरल फॉर्म में यूज़ हुआ है। ऑफ प्रीपोजिशन है, दो नाउन को जोड़ने के लिए आएगा। पहला है माइनॉरिटी, दूसरा नाउन है आपका ह्यूज। ऑल आपका एडजेक्टिव है जो ह्यूज नाउन के लिए आया है। इन प्रीपोजिशन है। हिज आपका पॉजिटिव एडजेक्टिव है जो कि री इलेक्शन बिड कंपाउंड नाउन के लिए आया है। री इलेक्शन बिड आपका क्या है? कंपाउंड नाउन है। अब इसको समझ लेते हैं। अमेरिका की राजनीति के बारे में थोड़ा बहुत आपको अगर आइडिया है तो आपको पता होगा कि जो लीनिंग होती है, लीनिंग कहने का मतलब होता है झुकाव या फिर एक विचारधारा को लेकर के जो बात होती है, तो वहाँ पे जो रिपब्लिकन्स हैं वो राइट विंग को सपोर्ट करते हैं, यानी एक तरह से उनकी जो सोच है वो राइट है, और जो लेफ्ट को सपोर्ट करते हैं वो डेमोक्रेट्स। ठीक है, वहाँ पे द्विदलीय पद्धति है, रिपब्लिकन्स हैं और डेमोक्रेट्स हैं। रिपब्लिकन्स आपके राइट लीनिंग है, यानी ये दक्षिणपंथी हैं। जो डेमोक्रेट्स हैं वो आपके लेफ्ट लीनिंग है। तो जैसा कि डेमोक्रेट्स के साथ होता है हर जगह, विमेन राइट्स, माइनॉरिटीज़, ग्लोबलाइजेशन, इस तरह की चीज़ को ये लोग क्या करते हैं, हर जगह पुश करते हैं। जहाँ तक राइट की बात होती है तो वही नेशनलिज्म, मेक इन अमेरिका, और ये लोग थोड़ा रिलीजियस होते हैं। तो अमेरिका में हैं तो अगर ये राइट विंगर हैं तो ये रिलीजियस होने का मतलब है ये क्रिश्चियनिटी को क्या करते होंगे, थोड़ा फॉलो करते होंगे। दूसरा, ये समाज को सुधारने की बात करते हैं और ये इंडिविजुअल्स को, हमेशा ध्यान दीजिएगा ये सबसे बड़ा फ़र्क होता है। ये हम सबसे बड़ा फ़र्क होता है कि जो रिपब्लिकन्स हैं या जो भी राइट विंगर होते हैं वो व्यक्तिगत जब भी बात करते हैं तो व्यक्ति की, और लेफ्ट जब भी बात करता है तो समाज की। तो आप बताइए व्यक्ति की बात करना चाहिए या फिर समाज की?
मतलब एक छोटा सा थॉट प्रोसेस है, क्योंकि पूरा एडिटोरियल समझने के लिए आपको क्या है थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि क्योंकि वहाँ पे द्विदलीय पद्धति है तो उनकी सोच पहले से क्या है एकदम क्लियर है। तो आप बताइए कि वो पार्टी अच्छी होगी जो लोगों का सोचती होगी या ये वो पार्टी अच्छी होगी जो समाज का सोचती होगी? समाज, ठीक है, बिल्कुल समाज का सोचती होगी। चलिए ठीक है बच्चा, तो आप हमेशा देखिएगा जब भी आप समाज की बात कीजिएगा तो फिर आपको होगी दिक्कत। नहीं, फ़र्क है थोड़ा बच्चा, व्यक्ति और समाज में फ़र्क है। देखो व्यक्ति और समाज में क्या फ़र्क होता है। रोड पे मान लो कि कूड़ा है, तो अगर इसे तुम अपनी जिम्मेदारी मानते हो कि हमारी कमी है, हमें इसे साफ़ करना चाहिए, तो ये शायद साफ़ हो जाए, तो शायद ये कूड़ा साफ़ हो जाए। लेकिन अगर तुम ये मानते हो कि ये समाज की जिम्मेदारी है, जब तक पचास लोग नहीं खड़े होंगे तब तक इसकी सफाई नहीं होगी, तो ये कभी साफ़ नहीं होगा, तो ये कभी भी साफ़ नहीं होगा। ठीक है, अगर बताओ समाज में कोई भूखा ना सोए, ये थॉट्स कितना अच्छा लगता है कि समाज में कोई भी भूखा ना सोए, सुनने में कैसा लगता है ये बताओगे? ये भी अच्छा लगता होगा, बहुत अच्छा। अब समाज में कोई भी भूखा ना सोए तो ये जब भी कोई प्लान करेंगे तो ये पूरी सोसाइटी के लिए प्लान करेंगे। जब भी कोई प्लान करेंगे तो किसके लिए करेंगे? पूरी सोसाइटी के लिए करेंगे। और इसमें दिक्कत यह हो जाएगी कि अब पूरे समाज को खिलाना है, तो मान लो कि तुम पूरे समाज को तो खिला नहीं सकते हो, तो तुम समझो कि अब पूरे समाज को खिलाना है तो ये जिम्मेदारी किसकी बनती है? सरकार की। अब सरकार खिलाएगा, बाहर में जाए, अब हमको कोई काम करना ही नहीं है, अब ये सरकार की जिम्मेदारी। जैसे आप समाज की बात करते हैं सरकार की जिम्मेदारी हो जाती है, लेकिन अगर इंडिविजुअल्स की बात की जाएगी तो हर व्यक्ति अपने लेवल पे अगर काम करेगा तो ये काम शायद हो जाए, लेकिन जैसे ही कोई काम आप समाज पे छोड़िएगा वो काम कभी नहीं होगा। ठीक है, तो ये, ये जब भी उस तरह की समस्या उठाएंगे जब पूरे समाज को ही एक बार में सुधारने की कोशिश करते हैं, सुनने में बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन इसका गोल कभी भी आप अचीव नहीं कर पाइएगा, इसका गोल आप कभी भी अचीव नहीं कर पाइएगा। इसलिए देखिएगा स्वीडन के रहने वाली एक नौ साल की बच्ची आपको आकर के समझाती है कि भारत में एग्ज़ाम जीट नीट और जेई के नहीं होने चाहिए थे। वो क्लास नाइन्थ में नहीं, सॉरी सिक्स से सेवन से वो स्कूल नहीं गई है, सिक्स से सेवन्थ के बाद से। तो ये सारी जो चीज़ें होती हैं ना, लेफ्ट शब्द बड़े अच्छे अच्छे यूज़ करता है, बड़े प्यारे प्यारे यूज़ करता है, बट वो ऐसे टारगेट आपको देता है जो टारगेट कभी अचीव ही नहीं होगा। ठीक है, हम कोचिंग खोल करके आपको पढ़ाना शुरू करेंगे और लेफ्ट बोलेगा नहीं पूरे समाज को नौकरी दिला देना ही है, कभी नहीं मिलनी है।
इसलिए देखिएगा जहाँ पे भी लेफ्ट की सरकार है वहाँ पे जनता कभी भी क्या है, खुश नहीं रहती है। बट किताबें बड़ी बड़ी लिखते हैं, किताबें बड़ी अच्छी लिखते हैं, क्योंकि इनका थॉट प्रोसेस क्या होता है ना, आपको तुरंत अट्रैक्ट करता है। ठीक है, ये आपको क्या करता है, तुरंत अट्रैक्ट करता है। चलिए देखिएगा, ट्रंप आपका नाउन है, अब हम समझाएंगे तो आपको धीरे धीरे समझ में आएगा। Is auxiliary verb था, ये बता चुके थे। तो यहाँ पे कह रहा है कि ट्रंप क्या है, जानबूझ करके चाह रहे हैं कि जितने भी माइनॉरिटीज़ है ऑफ ऑल ह्यूज, माइनॉरिटी कहने का मतलब है, माइनॉरिटी कई तरह का होता है। एक होता है रिलीजियस माइनॉरिटी। रिलीजियस माइनॉरिटी कहने का मतलब है कि वह व्यक्ति धर्म के आधार पे उसकी संख्या कम है। फिर एक होता है, मान लीजिए कि मैं गे हूँ, यानी मैं आदमी हूँ, आदमी से प्यार करता हूँ, तो समाज में बताइए स्ट्रेट लोगों की संख्या ज़्यादा होगी या गे लोगों की संख्या ज़्यादा होगी? अच्छा, आपको हमने क्यूटीज सर्च करने के लिए कहा था, आपने क्यूटीज सर्च किया या नहीं किया? हमने कहा था ना कि नेटफ्लिक्स पे एक प्रोग्राम आने वाला है क्यूटीज, इसको सर्च करें आप। आपने सर्च किया था लास्ट टाइम? नहीं सर्च किया था। चलिए, तो ये गे राइट्स की बात करेंगे कि गे लोगों का भी अधिकार होता है। एल जी बी टी क्यू की बात करेंगे क्योंकि सेक्सुअल ओरिएंटेशन के आधार पर इनकी संख्या समाज में क्या है, कम है। तो जिसकी भी संख्या क्या हो, समाज में कम हो, वैसे लोगों को क्या करते हैं ये लोग, टारगेट करते हैं कि भाई इनके हकों की लड़ाई हम लड़ेंगे। तो ऑफ ऑल ह्यूज का मतलब हर तरह के, हर रंग के। इन his re election bid, दोबारा जब वो चुने जा रहे हैं तो वो इस तरह की बातें कह रहे हैं कि भाई ये जितने भी माइनॉरिटीज़ हैं उनसे क्या हो जाए, दूर हो जाए। तो ऑब्वियस सी बात है कि आप माइनॉरिटीज़ सुनने में अच्छा लगता है, लेकिन आप देखिएगा भी तो कि माइनॉरिटी किस तरह की माइनॉरिटी है। अब आप गे राइट्स को लेकर के आप सोच करके देखिए, वहाँ पे वहाँ पे एक शब्द होता है पीडोफीलिया। ठीक है, पीडोफीलिया में क्या होता है, हमारे भी समाज में है, लेकिन हमारे समाज में हम लोग बोलते नहीं हैं। हो सकता है कि आप में से कुछ बच्चे इसके शिकार रहे हों, जिसमें क्या होता है कि बड़ी उम्र के जो लोग होते हैं वो छोटे बच्चों को लेकर के क्या थोड़ा सेक्सुअली अट्रैक्टेड होते हैं और वो क्या होते हैं, उनके साथ गलत हरकत करने की कोशिश करते हैं। इसे कहते हैं पीडोफीलिया। पीडोफीलिया एक अपराध है, लेकिन लेफ्ट का कहना है कि पीडोफीलिया एक तरह से ये भी सेक्सुअल ओरिएंटेशन है, जैसे किसी को लड़के पसंद होते हैं, किसी को लड़कियां पसंद होते हैं, इसीलिए इन लोगों को बच्चे पसंद हैं। और इनके लिए उन्होंने बड़ा ही प्यारा नाम दिया है, माइनर अट्रैक्टेड इंडिविजुअल।
तो पीडोफाइल्स उन्हें कहा जाता था, पेडोफाइल्स जो क्या होते थे, मतलब एक अपराध माना जाता था, लेकिन इनका कहना है कि ये अपराध नहीं है। जिस तरह से आपको लड़कियां पसंद है, किसी को लड़के पसंद है, इनको बच्चे पसंद है। तो इस तरह से ये क्या करते हैं ना कि समाज में जो एक एक छोटा छोटा कोढ़ होता है ना, वैसे कोढ़ी लोगों को ला करके कहते हैं हम इसी के लिए लड़ाई लड़ेंगे। तो आप कभी सर्च कीजिएगा, क्यूटी सर्च कीजिएगा, नेटफ्लिक्स का प्रोग्राम है जिसमें छोटे छोटे बच्चों को उत्तेजक डांस करते हुए दिखाया जा रहा है। ये इनकी ज़रूरतें पूरी करना चाहते हैं कि भाई paedophilia is not a disease, it's a good thing, ये अच्छी चीज़ है। आपको लड़के पसंद हैं, किसी को लड़कियां पसंद हैं, इनको बच्चे पसंद हैं। जबकि सोच के देखिए कितनी घिनौनी चीज़ है। आगे देखते हैं, आप सर्च कीजिए आप लोग, तभी आप लोगों को आइडिया लगेगा कि ये जो लेफ्ट है वो पहले स्त्रियों की बात करना शुरू करता है, ये धीरे धीरे कहाँ ले जा करके समाज को पटकता है। देयर आपका इंट्रोडक्टरी प्रोनाउन है बच्चा। आई होप किसी ने यहाँ पे इसे एडवर्ब ना लिखा हो, एडवर्ब ऑफ प्लेस। देयर के बाद आर है, ये इंट्रोडक्टरी प्रोनाउन है। इंट्रोडक्टरी प्रोनाउन कहने का मतलब ये वाक्य में कहीं आगे आ रहे नाउन को इंट्रोड्यूस कर रहा है, और वो नाउन अगर प्लूरल है तो देयर के साथ प्लूरल लगेगा, अगर वो नाउन सिंगुलर है तो देयर के साथ सिंगुलर वर्ब आएगा, सिंगुलर के अकॉर्डिंग। तो यहाँ इवेंट्स नाउन के लिए देयर आ रहा है, इवेंट्स नाउन प्लूरल है, इसलिए आर भी क्या है, प्लूरल है। इसके ऊपर क्वेश्चन उठाने वाले को कहते हैं मीडिया, और 99% मीडिया लेफ्ट लीनिंग होती है। ये अखबार पढ़ोगे तुमको पता चल जाएगा कि ये भी क्या है, लेफ्ट लीनिंग ही है। फ्यू आपका एडजेक्टिव है जो काउंटेबल प्लूरल नाउन के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। इन आपका प्रीपोजिशन है। US election politics compound noun है। कैसे पता चला कंपाउंड नाउन है? एक से अधिक नाउन जब बिना प्रीपोजिशन या कंजंक्शन के लिखे जाएं तो समझो कंपाउंड नाउन है। That offer, that relative pronoun है। ऑफर आपका वर्ब का पहला रूप है। तो बताइए दैट किसके लिए आ रहा है, किस नाउन के लिए दैट रिलेटिव प्रोनाउन आ रहा है? अ आपका आर्टिकल है, मोर आपका एडजेक्टिव है, प्रेडिक्टेबल भी आपका एडजेक्टिव है जो कि डिनाउनमेंट नाउन के लिए आ रहा है। वाह वाह, चलो ठीक है, एक छोटा सा वाक्य लिखते हैं। बहुत बढ़िया अनीता बेटा, एक तुम ही हो जो आज हमारी मतलब क्या कर सकते हो, प्रतिष्ठा बचाए हो। शुभम तुम तो लिख के मिटा दिया था, तुम्हारी हम बात नहीं करेंगे।
चलिए एक वाक्य लिखते हैं, ध्यान दीजिएगा। There are few coachings in Patna that are open. चलिए बताइए यहाँ पे दैट किसके लिए आ रहा है? पटना के लिए, कोचिंग के लिए, समझे। उसी तरह से यहाँ पे था, इवेंट्स के लिए आ रहा है दैट। चलिए आगे, देन आपका, हाँ हाँ कोचिंग ठीक है, समझ गए समझ गए, आप लोगों ने पकड़ लिया। शुरू में तो ध्यान नहीं गया, शुरू में तो जो बगल में था उसी को उठा करके आपने क्या किया, हमारे सामने रख दिया। चलिए देन आपका प्रीपोजिशन है बच्चा। देन प्रीपोजिशन और कंजंक्शन दोनों की तरह इस्तेमाल होता है। यहाँ पे देन प्रीपोजिशन है, उसके बाद द आर्टिकल है, national conventions of the two, तो नेशनल कन्वेंशन आपका कंपाउंड नाउन है। ऑफ का प्रयोग करके दो नाउन को हम लोग जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं ऑफ प्रीपोजिशन से। दूसरा नाउन है पार्टीज, इसके लिए एडजेक्टिव आ रहा है मेजर और टू, और आर्टिकल आ रहा है द। ठीक है, गिवन को कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच लिखे हो बच्चा? नेशनल एडजेक्टिव कब होगा? जब नेशनल का एन कैपिटल नहीं होगा तब। जब नेशनल का एन कैपिटल नहीं होगा तब। <laughs> दिखा सत्यम कि नेशनल का एन कैपिटल है तो ये प्रॉपर नाउन हो गया ना। ये नाउन का ही हिस्सा है, ये नाम है किसी चीज़ का, इसलिए एन क्या है, कैपिटल है। गिवन दैट, गिवन प्रीपोजिशन है, मतलब ये इसको दोनों को प्रीपोजिशन की तरह ही यूज़ करते हैं। डिक्शनरी में देखोगे तो प्रीपोजिशन लिखा हुआ मिल जाएगा। द आर्टिकल है, presidential and vice presidential tickets, tickets आपका नाउन है। एंड कंजंक्शन का प्रयोग कई बार सिमिलर पार्ट्स ऑफ स्पीच को भी जोड़ने के लिए करते हैं। यहाँ पे दो एडजेक्टिव को ही जोड़ रहा है, प्रेसिडेंशियल और वाइस प्रेसिडेंशियल, इन दोनों एडजेक्टिव्स को जोड़ रहा है कौन? एंड कंजंक्शन। फॉर प्रीपोजिशन है। चलो बोथ को प्रोनाउन लिखे हो कि नाउन एडजेक्टिव लिखे हो सब कोई? बोथ को प्रोनाउन लिखना था यहाँ पे। आर नोन, आर आपका ऑक्सिलरी वर्ब है, नोन वर्ब का तीसरा रूप है, तो वाक्य क्या हो गया, पैसिव वॉइस में हो गया। बिफोर हैंड आपका एडवर्ब है। ठीक है बच्चा, चलो ये है तो पॉलिटिकल आर्टिकल, बट क्या है हम लोगों को अपना ग्रामर और इंग्लिश भी ध्यान रखना है। इसमें बहुत ज़्यादा VOCABULARY है। कल VOCABULARY का रिवीजन का class है। देखो घर पे तो रेनोवेशन का काम चल रहा है, रेनोवेशन क्या एक तरह से डिस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, हमारे कमरे की हालत ख़राब कर दी गई है। लेकिन कल किसी टाइम में class ले लेंगे ऑर्गेनाइज करके। आज तो ऑफिस से class ले रहे हैं, थोड़ा शांति लग रही होगी तुम लोगों को माइक्रोफोन में। चलिए तो इसको देखा जाए। There are very few events in US election politics that offer a more predictable denouement than the national convention of the two major parties. ठीक है, अमेरिकी राजनीति में ऐसे बहुत कम घटनाक्रम हैं, ऐसे बहुत कम घटनाक्रम होते हैं जिनका डेनाउमेंट यानी परिणाम पहले से पता हो, जिनका रिजल्ट पहले से पता हो। अच्छा कोई बात नहीं, जिनका रिजल्ट क्या हो पहले से पता हो। और इन्हीं में से जो घटनाक्रम है वो क्या है, दोनों पार्टीज़ का, जो दोनों राष्ट्रीय पार्टीज़ हैं उनका नेशनल कन्वेंशन, नेशनल कन्वेंशन यानी राष्ट्रीय स्तर की मीटिंग। यह देखते हुए गिवन that कि जो प्रेसिडेंशियल और वाइस प्रेसिडेंशियल टिकट्स हैं दोनों पार्टीज़ के, ये हमें पहले से पता है। जब आपको पहले से पता है तो कंफर्म है कि उस मीटिंग में ये घोषणा तो नहीं होगी कि हमारी तरफ से राष्ट्रपति पद या उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार कौन होगा। तो बाकी चीज़ें पहले से पता है कि इस मीटिंग में फिर क्या होना है। आगे देखिएगा, येट इसके बावजूद even this low bar of dull certainty was scarcely surpassed by the Republican Party as it reaffirmed its faith in a president who has shredded its ideological moorings and dug his heels in, in defending the record of his first term in office. यहाँ पे इन दो बार है, गलत नहीं है, बता देंगे, ठीक है। अच्छा होता है प्राची बच्चा, किसी किसी दिन होता है कि आप किस माइंडसेट से अप्रोच करते हैं इस पूरे सेट को, उस पर डिपेंड करता है कि आपका कितना सही होगा कितना गलत होगा। येट इसके बावजूद ये जो लो बार है, बार का मतलब होता है जैसे कि मान लो कि तुम किसी व्यक्ति के बारे में जानते हो कि उसकी विचारधारा कैसी है या फिर वो कैसा सोच रखता है, उसका जन्मदिन है तो तुमको पता है कि कितना खर्चा करेगा, तुमको पहले से पता है कि वहाँ पे कोई सरप्राइज़ होने वाला नहीं है, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा। तुम वहाँ गए तो तुम्हारे मन में ऑलरेडी एक बार सेट है। बार कहने का मतलब एक लेवल तुमने सेट करके रखा है कि भाई इससे ऊपर तो कुछ भी इंतज़ाम नहीं होगा, और उससे भी लो हो जाए, जो इंतज़ाम हो उससे भी लो हो जाए, तो फिर तुमको क्या है, इसका मतलब ये जो तुम्हारा बार था वो ऑलरेडी लो था। बार का मीनिंग समझ गए ना, एक मन में जो तुम्हारी अपेक्षा थी वो लो थी।
Of dull certainty. Dull certainty मतलब तुमको पता है कि इस मीटिंग में क्या होना है, किस तरह की बातें होंगी, किस तरह की घोषणा होगी, और उस बार को भी किसी ने सरपास नहीं किया, यानी उसके ऊपर किसी ने कुछ बोला नहीं, यानी उसके अतिरिक्त कोई भी जानकारी नहीं मिली। कहाँ पे? रिपब्लिकन पार्टी के द्वारा जो मीटिंग हुई उसमें। इट रीअफर्म्ड इट्स फेथ, और रिपब्लिकन पार्टी ने रीअफर्म किया, रीअफर्म मतलब फिर से जताया, फिर से भरोसा जताया, ठीक है। किसमें भरोसा जताया? इन अ प्रेसिडेंट, एक ऐसे राष्ट्रपति में, who has shredded its ideological moorings, जो जिसने इसकी आइडियोलॉजिकल मूरिंग्स को, मूरिंग्स कहने वाला होता है ना, जैसे यहाँ पे ऐसे मूरिंग का तो अलग मीनिंग होता है, ठीक है, जहाँ मतलब ये जो समुद्र इत्यादि से रिलेटेड ये टर्म है, ठीक है, मतलब कोई ऐसी रस्सी या फिर चेन के द्वारा क्या करते हैं ना, बांध के रखते हैं जहाज़ को, तो उसी को मूरिंग कहते हैं। यहाँ पे है कि भाई इनका जो एक आइडियोलॉजिकल मूरिंग था, आइडियोलॉजिकल मूरिंग कहने का मतलब होता है हर पार्टी की एक विचारधारा होती है, खास तरह की सोच को वो फॉलो करते हैं, ठीक है। तो उस सोच को इस राष्ट्रपति ने क्या कर दिया, श्रेड कर दिया। श्रेड का मतलब टुकड़े टुकड़े कर दिया है। And dug his heels in, ये एक साथ है, तो डिग हिज हील्स इन का मतलब होता है कि आप ध्यान दीजिएगा कि आपने कभी अगर रस्म कशी की हो, रस्म कशी का मतलब हमें नहीं पता कि आप में से कितने लोगों ने देखा है, जिसमें क्या होता है कि दोनों तरफ के जो मतलब कुछ लोग होते हैं जो एक रस्सा पकड़ लेते हैं, ठीक है, कुछ लोग इधर होते हैं, कुछ लोग इधर होते हैं, और अपनी अपनी तरफ से क्या है इस रस्सी को खींचने की कोशिश करते हैं। तो हम लोग क्या है ना, अपनी एड़ी को ज़मीन में गड़ा देते हैं ताकि हम अपनी जगह से ना हिलें, ताकि हम अपनी पोजीशन को क्या करें, बनाए रखें। तो ये वही होगा कि अपनी पोजीशन को बनाए रखना, और उन्होंने पूरी ताकत लगा दी, अपनी एड़ियां ज़मीन में गाड़ दी हैं, किस चीज़ को बचाने के लिए, in defending the record of his first term in the office. तो उनका जो पहला कार्यकाल था उसको डिफेंड करने के लिए उन्होंने पूरी ताकत लगा दी है। तो डग हिज हील्स इन का मतलब समझ गए, पूरी ताकत लगा देना। तो ये जो इन है ये पहले ईडियम का हिस्सा है, और ये जो इन है ये दूसरे टुकड़े के लिए आ रहा है, अपने आप को बचाने में, उस में के लिए इन आ रहा है। उन्होंने पूरी ताकत झोंक दी है। Including an impeachment on allegations of abuse of power and obstructing justice. इसमें क्या है, उनके ऊपर इम्पीचमेंट का भी आरोप, मतलब उनका, उनके ऊपर महाभियोग चलाया गया था, आरोप साबित नहीं हुआ, और महाभियोग इसलिए चलाया गया था कि आपने क्या है, अपनी ताकतों का दुरुपयोग करके राष्ट्रपति के चुनाव में रशिया से मदद ली। तो कहने का मतलब है कि एक पार्टी ए है जो सत्ता में है, और एक व्यक्ति बी है जो सत्ता से बाहर है, तो सत्ता का दुरुपयोग चुनाव में कौन कर सकता है, ए या बी? ए। और ये चुनाव हार जाए और ये चुनाव जीत जाए, और जब यह चुनाव जीत जाए तो आप इसके ऊपर में केस कर दो कि आपने अपनी ताकत का दुरुपयोग करके रशिया के साथ मिल करके यह चुनाव जीता है, तो यह आरोप आपको कैसा लगेगा? प्यारा, बहुत प्यारा, सर जान लुटा दे इतना प्यारा। तो कुछ इसी तरह का आरोप था, इसलिए वो आरोप साबित नहीं हुआ, तो उनके ऊपर इम्पीचमेंट के लिए तो आपने केस किया, लेकिन वो उससे बरी हो गया। और ऑब्स्ट्रक्टिंग जस्टिस, उन्होंने ये भी कहा कि आपने क्या है, जस्टिस को ऑब्स्ट्रक्ट किया। जस्टिस को ऑब्स्ट्रक्ट कहने का मतलब है आप केस इसलिए जीत गए क्योंकि आपने न्याय के मार्ग में क्या है, बाधा उत्पन्न की। ठीक है, चलिए आगे देखा जाए। द कन्वेंशन, कन्वेंशन का मतलब समझ गए ना बच्चा, जो मीटिंग हुई थी। The convention culminated with Mister Trump's address in which he appeared to fall back upon the same lines of political attack that he employed against former Democratic rival Hillary Clinton in the 2016 election. ठीक है, कन्वेंशन का अंत हुआ, कल्मिनेटेड का मतलब अंत हुआ मिस्टर ट्रंप के एड्रेस से, यानी उनके भाषण से। एड्रेस का मतलब हो जाएगा उनके भाषण से, जिसमें उन्होंने ही fall back upon, fall back upon मतलब वापस उसी चीज़ की तरफ मुड़ गए। किस चीज़ की तरफ मुड़ गए? जिन, जिस तरह का राजनीतिक अटैक उन्होंने पिछले अपने राइवल यानी पिछले प्रतिद्वंदी हिलरी क्लिंटन पे किया था, वैसा ही आक्रमण उन्होंने अपने करेंट राइवल यानी करेंट प्रतिद्वंदी पे भी किया, क्योंकि दोनों सेम पार्टी से आते हैं। और हम तो एडिटोरियल की शुरुआत में ही आपको समझाया ना कि इन दोनों पार्टीज़ की विचारधारा पहले से क्या है, पता है, पहले से पता है, तो आपको पता है उनकी नीतियाँ, तो आप उनको सेम चीज़ों पे अटैक करते हैं। ओनली दिस टाइम, सिर्फ फर्क ये था, against Democratic nominee and former vice president Joe Biden. इस बार इन्होंने जो अटैक किया वो हिलेरी क्लिंटन पे नहीं बल्कि जो बाइडेन पे किया, क्योंकि इस बार वो चुनाव लड़ रहे हैं। ठीक है, इन डूइंग सो, ऐसा करने में Mister Trump conjured up once again the spectres of socialism and globalization that threatened to creep upon the US economy should Mr. Biden prevail in the 2020 election.
ठीक है, तो कॉन्ज्योर का मतलब होता है, अब यहाँ पे देखो स्पेक्टर्स का मतलब होता है भूत, ठीक है। तो इन्होंने भूत को जगाया, कौन सा भूत जगाया? सोशलिज्म और ग्लोबलाइजेशन का, कि भाई अगर, शुड का यहाँ मीनिंग होगा अगर मिस्टर बाइडेन चुनाव में जीत जाते हैं 2020 के इलेक्शन में, तो देश में सोशलिज्म और ग्लोबलाइजेशन ले आएंगे। तो ये दोनों ही शब्द सुनने में बड़े अच्छे लगते थे। सोशलिज्म का मतलब होता है सबको समान अधिकार, जो हम आपको पहले ही समझा चुके हैं। सबको समान अधिकार क्या है, सुनने में अच्छा लगता है, लेकिन ये क्या होता है, हर चीज़ को क्या है, मतलब ये गोबर कर देता है। दुनिया में जहाँ पे भी सोशलिज्म है, रशिया और चाइना को अगर छोड़ दिया जाए, रशिया और चाइना को अब इसलिए छोड़ दीजिए क्योंकि वहाँ डिक्टेटरशिप है, ये लोग डेमोक्रेसी की बात करते हैं। जब भी आप देखिएगा तो लेफ्ट क्या है ना, जहाँ पे भी होगा ना वहीं पे निकल जाएगा डेमोक्रेसी बता बचाने के लिए, संविधान को बचाने के लिए, लोकतंत्र खतरे में है और संविधान खतरे में है। रशिया में चुनाव नहीं होता है, जब तक पुतिन जिंदा रहेंगे तब तक पुतिन राष्ट्रपति रहेंगे। चाइना में चुनाव नहीं होता है, जब तक जी जिनपिंग जिंदा रहेंगे तब तक जी जिनपिंग क्या रहेंगे, राष्ट्रपति रहेंगे। नॉर्थ कोरिया में चुनाव नहीं होता है, किम जोंग उन गया तो उसकी बहन आएगी। और ये लोग बाकी जब तक इनका शासन नहीं आता तब तक ये किसको बचाते हैं, डेमोक्रेसी को। और एक बार जब घुस जाते हैं तो बोलते हैं सर देखिए हम ही लोग ना बोल रहे थे कि डेमोक्रेसी को हम लोग बचाएंगे, तो अब हम ही लोग शासन में आ गए, तो अब डेमोक्रेसी को किसी और से तो बचाने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि जिसको डेमोक्रेसी को बचाना था वही शासन में आ गया है। तो अब डेमोक्रेसी इज़ बाय बाय, अब डेमोक्रेसी को हम लोग क्या कर देते हैं, बाय बाय। आप खुद देखिए। तो सोशलिज्म और ग्लोबलाइजेशन सुनने में बड़े अच्छे लगते हैं, लेकिन सोशलिज्म और ग्लोबलाइजेशन का मतलब क्या होता है? अभी देखिए, अभी तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पूरी तरह से ठप है ना। आप देखिएगा जब भी बात आती है मेक इन इंडिया की, तो लोग यह बात कहते हैं कि भैया मेक इन इंडिया कर तो लीजिएगा, लेकिन सारा का सारा रॉ मटेरियल कहाँ से आता है? रॉ मटेरियल कहाँ से आता है बच्चा? लोग बोलेंगे सब तो चाइना का ही यूज़ होता है। तो अभी ध्यान दीजिए, पिछले छः महीने से खा रहे हो ना, जिंदा हो ना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार तो एक तरह से बंद है, तो बिना चाइना के रॉ मटेरियल के छः महीना कट गया या नहीं कट गया? तो थोड़ा कष्ट करके क्या है, मेक इन इंडिया भी हो ही जाएगा। लेकिन इस तरह की बात वहाँ पे भी होती है, तो वहाँ पे भी वो लोग कहते हैं कि सारा जो प्रोडक्शन होना चाहिए वो कहाँ होना चाहिए, अमेरिका में होना चाहिए। तो बाकी का कहना है कि ग्लोबलाइजेशन, अभी सारी दुनिया हमारा परिवार है, आप चाइना के लोगों को कैसे इस परिवार से निकाल सकते हैं? <coughs> सॉरी, ठीक है, वार्निंग। और इसके साथ ही उन्होंने चेतावनी दी कि अगर अगला जीत जाता, अगला कहने का मतलब है यहाँ पे दो लोगों का नाम लिया गया है, तो जो जिसका नाम बाद में लिया गया यानी बाइडेन, अगर वो जीत जाते हैं, he was the destroyer of American jobs.
ये अमेरिका की नौकरियों का हत्यारा है। तो अमेरिका की नौकरियों का कैसे हत्यारा है? तो अगर आप किसी भी देश में प्रोडक्शन को इंसेंटिवाइज करना चाहते हैं कि हमारे देश में प्रोडक्शन कीजिए, तभी कोई वहाँ पे क्या आकर के क्या उद्योग धंधे लगाएगा। दुनिया में सबसे बड़ा इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरर है कौन? एप्पल। और सारे प्रोडक्ट्स कहाँ बनाता है? चाइना में। तो ऑब्वियस सी बात है, चाइना में क्या है, रेवेन्यू जाएगा एप्पल को, एप्पल के सीईओ को फायदा होगा, वो टैक्स देगा, लेकिन नौकरी कहाँ जनरेट होगी? चाइना में। दुनिया का सबसे बड़ा माइक्रो प्रोसेसर दो ही कंपनियां बनाती हैं प्रोसेसर, एक बनाती है एएमडी, दूसरा है इंटेल और तीसरा है क्वालकॉम जो मोबाइल के लिए बनाता है। सबसे बड़े यही तीनों हैं। तो तीनों दुनिया में सबसे अधिक प्रोसेसर बेचते हैं, लेकिन ये सारे प्रोसेसर बनते कहाँ हैं? चाइना या ताइवान में। तो पैसा इनके मालिकों के पास तो आता है, लेकिन यहाँ इससे अमेरिका में बहुत ज़्यादा रोजगार सृजित नहीं होता है। ठीक है बच्चा, तो उनका कहना है कि हम इन सभी कंपनियों को फोर्स करेंगे कि आप अमेरिका में ही आकर के मैन्युफैक्चरिंग कीजिए ताकि अमेरिका के लोगों को नौकरी मिल सके। ठीक है, तो उन्होंने आरोप लगाया कि ये लोग क्या कर रहे हैं, ब्लू कॉलर जॉब वाले लोगों से इन्होंने डोनेशन लिया, यानी चुनाव लड़ने के लिए पैसे मांगे, लेकिन अगर ये चुनाव जीत के आ गया, he will ship their jobs to China, तो वो उनकी नौकरियों को कहाँ भेज देगा? चाइना भेज देगा और दूसरे दूर दूर के इलाकों में भेज देगा। ठीक है, तो यहाँ पे बात आती है कि what is blue collar job, कि ब्लू कॉलर का मतलब क्या होता है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा बच्चा कि वाइट कॉलर जॉब होता है। अब वाइट कॉलर का मतलब होता है सफ़ेद कपड़े। तो सफ़ेद कपड़े पहन के आदमी कहाँ काम करता है? सफ़ेद कपड़े पहन के आप ऐसी जगह काम करेंगे जहाँ पे कपड़े गंदे ना हो, यानी जो ऑफिस इत्यादि में काम करेंगे थोड़ा सोफिस्टिकेटेड काम करेंगे। लेकिन जो लोग शरीर से काम करते हैं, हाथ पांव लगा के काम करते हैं, वो नीले रंग के कपड़े पहनते हैं। आप देखिए कभी कार इत्यादि का दिखाएगा कि भाई कार मैन्युफैक्चरिंग हो रही है तो सबने नीले कपड़े पहन रखे होंगे, तो वैसे लोगों को कहते हैं ब्लू कॉलर जॉब्स। ठीक है, तो ब्लू कॉलर वर्कर का मतलब जो शरीर से काम करते हैं, जो अपना शरीर लगाते हैं, उनकी नौकरियां कहाँ चली जाएंगी? बाहर चली जाएंगे। It is unlikely that many among the party faithful who thronged to the convention questioned his basic premise regarding the danger posed by the Democratic Party to the economy. ठीक है, इट इज अनलाइकली मतलब इसकी संभावना क्या है? कम है। किस बात की संभावना कम है? कि कई सारे लोग हु थ्रॉन्ग, जो भीड़ लगाया था, जो वहाँ इकट्ठा हुए थे, थ्रॉन्ग मतलब इकट्ठा हुए थे उस मीटिंग में, उन्होंने उनके बेसिक प्रीमाइस को, प्रीमाइस का मतलब होता है बच्चा, आप कोई भी स्टेटमेंट या आइडिया जो देते हैं उसका जो आधार होता है, आपकी विचारधारा का जो आधार होता है उसको प्रीमाइस कहते हैं। उस पर किसी ने सवाल नहीं उठाया और उनकी विचारधारा का आधार क्या था कि डेमोक्रेटिक पार्टी क्या है, अमेरिकन इकॉनमी के लिए खतरा है, ठीक है। That there are jobs a plenty and the pandemic is a thing of the past. और ये भी उनका मानना था कि डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ढेर सारी नौकरियां हैं और महामारी क्या है, अतीत की चीज़ हो चुकी है, ठीक है। आप ध्यान दीजिएगा, अमेरिका में इस महामारी के बेकाबू होने के पीछे सबसे बड़ा कारण क्या था बच्चा? तो यहाँ पे लिखा गया है ना, China and distant lands, other distant land, other में हम लोग भी हैं। चाइना और इंडिया में देखो क्या फ़र्क है। अगर कोई कंपनी चाइना में मैन्युफैक्चर करती है या इंडिया में मैन्युफैक्चर करती है तो उसको सस्ता कहाँ पड़ेगा, चाइना या इंडिया में? चाइना में। क्यों? क्योंकि वहाँ लेबर सस्ता है। क्यों लेबर सस्ता है? क्योंकि वहाँ पे एक तरह से स्लेव लेबर है, सरकार ज़बरदस्ती लोगों से काम कराती। कभी सर्च करो इसको बच्चा कभी, ठीक है, स्लेव लेबर इन चाइना या स्वेट शॉप्स, क्या सर्च करो, स्वेट शॉप्स इन चाइना, तुमको अपने आप पता चल जाएगा कि भाई चाइना में मजदूरों की क्या स्थिति है, ठीक है। तो नहीं, लॉकडाउन लगा था बच्चा, वहाँ पे क्या है ना कि डेमोक्रेटिक जितने भी स्टेट्स हैं, जहाँ पे भी डेमोक्रेटिक पार्टी का, कैसे पश्चिम बंगाल की जो है ममता बनर्जी, वो केंद्र सरकार के किसी भी आदेश को नहीं मानती है, ठीक है। तो उसी तरह से वहाँ पे भी डेमोक्रेटिक जितने भी शहर थे, उन शहरों ने कहा कि ये भेदभाव है कि भाई आप बोलते हैं चाइनीज़ वायरस है तो ये भेदभाव है, तो इस भेदभाव को मिटाने के लिए हम लोग चलो चाइना टाउन चलेंगे और चाइनीज़ न्यू ईयर में चाइनीज़ लोगों को गले लगाएंगे। फिर आप सर्च कीजिएगा, टिकटॉक पे चैलेंज चला था, लिक अ सरफेस चैलेंज, जहाँ पे लोग टॉयलेट की सीट को चाटते हुए अपनी वीडियो पोस्ट करते थे, या मेट्रो ट्रेन में जो मेट्रो ट्रेन का जो हैंड रेल होता है जिसको पकड़ के लोग यात्रा करते हैं, हाथ से पकड़ करके कि गिरे ना, उसको चाटने का क्या है वीडियो वो लोग बना करके यूट्यूब पे डालते थे। तो इस तरह की तो नौटंकी की, और जब एक बार बेकाबू हो गया तो हो गया, एक बार जब घुस गई बीमारी तब तो घुस गई। सब सर्च करो पता चलेगा।
तो न्यूयॉर्क के गवर्नर ने, कैलिफोर्निया के गवर्नर ने कहा कि नहीं भैया, ये सब तो भेदभाव है, ये तो ट्रंप तुमको सबसे झगड़े करा देगा, हैं बताओ चाइनीज़ लोग इतना प्यारा प्यारा लोग होता है, चलिए चाइनीज़ लोगों को गले लगाते हैं। सेम ऐसा ही नौटंकी इटली में हुआ था। इटली में बाकायदा अरबों खरबों कर्ज खर्च करके 700 या 800 करोड़ रुपए खर्च करके हग अ चाइनीज़ कैंपेन चला था। कभी सर्च करो गूगल पे, हग अ चाइनीज़ कैंपेन, जिसमें लोगों को प्रोत्साहित किया गया कि कहीं पे भी कोई चाइनीज़ व्यक्ति मिले तो झट से गले लगा लो। ये सब सर्च करो, सिर्फ इसलिए ताकि सरकार को ब्लेम किया जा सके। आगे देखेंगे, nothing could undermine that assertion more than the fact that unemployment rates are still high. इस बात को, उनकी कही गई बात को अंडरमाइन करने के लिए इससे बड़ा और कोई प्रूफ नहीं चाहिए। अंडरमाइन मतलब किसी की बात को कमज़ोर करने के लिए, उनका जो ये असर्शन था, उनका जो ये दावा था, उसको कमज़ोर साबित करने के लिए यही चीज़ काफ़ी है कि अभी अनएम्प्लॉयमेंट रेट्स क्या है, अभी भी थोड़ी हाई हैं। ऑब्वियस सी बात है, सारी मैन्युफैक्चरिंग बंद है, सारा इंडस्ट्री लगभग एक तरह से बंद है, तो अनएम्प्लॉयमेंट क्या होगी, हाई होगा। And that during the time of the convention more than 3600 people succumbed to COVID-19 in the US, और 3600 से अधिक लोग क्या है कोविड नाइन्टीन के कारण मरे। तो एक छोटा सा प्यारा सा क्या है, एक डेटा देखा जाए, बहुत ही प्यारा, मतलब प्यारा कहने का मतलब है अत्यधिक प्यारा डेटा होगा। चलिए अब देखिएगा मृतकों की संख्या देखिए और यह देखिए कि सबसे अधिक कहाँ मरे, कैलिफोर्निया में मरे, ये दिख रहा है बच्चा। मृतकों की संख्या देखी जाए और देखी जाए जो अधिकतर मरने वाले लोग हैं वो वहाँ पे किसका शासन है, जैसे कैलिफोर्निया में मरे हैं, ठीक है, ठीक है, तो वहाँ पे डेमोक्रेट्स का है, अभी शासन किसका है, डेमोक्रेट्स का, ठीक है।
यहाँ पे डेमोक्रेटिक पार्टी का शासन है कैलिफोर्निया में, ठीक है। फिर न्यूयॉर्क है, वहाँ पे भी किसका शासन है, डेमोक्रेटिक पार्टी का है। तो जो अधिकतर जो मरने वाले हैं लोग, जहाँ पे मृतकों की संख्या सबसे अधिक है, जैसे न्यूयॉर्क में कितना है, 25,312, ठीक है, ठीक है, डेमोक्रेटिक पार्टी का है। क्या तो नाम है किसी दूसरे जगह का ही, बिल डेवाइज है ना, ठीक है। ये किस पार्टी का है, डेमोक्रेटिक पार्टी का है। तो देखिए सबसे अधिक मरने वाले कहाँ हैं, न्यूयॉर्क के, फ्लोरिडा, कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया का भी मेयर क्या है, ठीक है, कैलिफोर्निया डेमोक्रेटिक पार्टी का मेयर है। तो आप क्या है, लोगों को मार दीजिए, अपनी लापरवाही से लोगों को मार दीजिए और उसके बाद क्या है, केंद्र सरकार के ऊपर ब्लेम डाल दीजिए। किसके ऊपर ब्लेम डाल दीजिए, केंद्र सरकार के ऊपर, जबकि वहाँ राज्य पूरी तरह से स्वतंत्र है। जैसे अपने यहाँ तो राज्य सूची समवर्ती सूची है ना, वहाँ पे राज्यों के बहुत ज़्यादा पावर्स हैं, वो किसी भी केंद्रीय कानून को क्या कर सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं। किसी भी सेंट्रल केंद्र के द्वारा फेडरल लॉ को वो अपने यहाँ चैलेंज कर सकते हैं। तो देख लिया, तो मार दो अपने अपने राज्य में और उसका ब्लेम किसके ऊपर भेज दो, फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर में ब्लेम उठा करके डाल दो, ठीक है। आगे देखा जाए तो उस दिन 3600 लोग मरे, तो 3600 लोग मरे तो ये किसकी जिम्मेदारी बनती है, उन लोगों की जो लोगों को कहते हैं कि हम लॉकडाउन नहीं लगाएंगे, हमारे राज्य में लॉकडाउन नहीं लगेगा। उन लोगों की जो बोलते हैं कि हम लोग कल क्या है चाइनीज़ न्यू ईयर मनाने के लिए चाइना टाउन ही जाएंगे, उनकी जिम्मेदारी बनती है, उस मेयर की जिम्मेदारी बनती है जो उस राज्य का क्या है, प्रशासक है। आगे देखेंगे, As disturbing as the false claims made about the economy and the pandemic were, जितना डिस्टर्बिंग यानी चिंताजनक था वो फॉल्स क्लेम जो कि इकोनॉमी और महामारी को लेकर के किया गया, more deleterious for the future of the US societal harmony was the strident note that the president struck regarding racial tension that have flared up across the country following several deaths of unarmed African American at the hands of armed police. <coughs> ठीक है, तो ये तो चिंता की बात है ही कि भाई आपने जो डेटा दिया, आपने जो डेटा दिया है पैंडेमिक या इकोनॉमी को लेकर के, वो डेटा क्या है, भ्रामक है। इससे भी ज़्यादा हार्मफुल, डेलिटेरियस का मतलब क्या होता है बच्चा, हार्मफुल, नुकसानदेह है कि आगे जाकर के जो समाज में हार्मनी रहेगी या नहीं रहेगी, सोसाइटी में हार्मनी रहेगी या नहीं रहेगी, क्योंकि बहुत ही स्ट्राइडेंट यानी कठोर, नोट का मतलब होगा यहाँ पे शब्द, इस्तेमाल किए किसने, डोनाल्ड ट्रंप ने, उन रेशियल टेंशन्स को लेकर के। जो रेशियल टेंशन है, रेशियल टेंशन का मतलब होता है जो नस्ल भेदी, जो हिंसा वहाँ चल रही, जो तनाव चल रहा है, जो फ्लेयर अप हो गया। फ्लेयर अप का मतलब होता है अचानक से जो भड़क गया है। इन सारे शब्दों की मीनिंग अभी तो बता ही रहे हैं, कल इन सभी का रिवीजन होगा, सब लोग ज़रूर उपस्थित रहोगे सारे देश में। और ऐसा कब हुआ? जब अनआर्म्ड यानी निहत्थे अफ्रीकन अमेरिकन्स को क्या है, हथियारबंद पुलिस ने मार दिया। अब यहाँ पे ध्यान दोगे, आर्म्ड पुलिस ने क्या किया, मार दिया। तो पुलिस को तो हथियारबंद होना ही है। अभी जितने भी केसेस चल रहे हैं वो सभी लोग क्या है, अपराधी हैं। They are criminals, those people are criminals. और उन्होंने क्या, दे डिडंट कंप्लाई। जब पुलिस ने उनको कहा कि हाथ उठाओ तो हाथ नहीं उठाए, ठीक है। और वहाँ पे क्या है, लेकिन एक होता है नैरेटिव। नैरेटिव समझते हैं ना, नैरेटिव कहने का मतलब होता है कि मीडिया ने कह दिया कि भैया है तो है, पुलिस वाले ने जानबूझ करके मारा, जबकि इससे अधिक पुलिस वाले मर चुके हैं तब से। क्योंकि जब हिंसा होती है, जब भी कोई आपराधिक गतिविधि होती है तो पुलिस वाले भी मरते हैं। लेकिन नहीं, अगर अपराधी मरा है तो फेक एनकाउंटर है, अब पुलिस वाला मर गया तो कोई बात नहीं, आपकी तो ये ड्यूटी थी। ये यहाँ पे भी है, वहाँ पे भी है। तो उनका कहना है कि ये जो न-, काले लोग मर रहे हैं तो काले लोग इसलिए नहीं मर रहे हैं क्योंकि काले लोग ज़्यादा अपराध करते हैं इसलिए उनके संख्या ज़्यादा है मरने वाले। काले लोग इसलिए मर रहे हैं क्योंकि आप काले लोगों को पसंद नहीं करते, ये इनका कहना है। ठीक है, आगे, leaving little doubt as to which side of the line he stood on. तो अब इस बात में कोई संदेह नहीं रह जाता है कि वो लाइन के किस तरफ खड़े हैं, यानी वो किस विचारधारा को सपोर्ट करते हैं। Mister Trump said, mister Trump ने कहा कि ही कंडेम्स, वो निंदा करते हैं राइटिंग की, यानी जो राइट हो रहे हैं, राइट तो समझ रहे हैं, कंडेम मतलब निंदा करना, लूटिंग की और आगजनी, आर्सन मतलब होता है आगजनी की, एंड वायलेंस और हिंसा की। <coughs> तो लेफ्ट देखिएगा, जैसे नीट जेई, छात्रों सड़क पे उतरो आग लगा दो, सी ए एन आर सी मुसलमानों सड़क पे उतरो आग लगा दो, कुछ भी होना है सड़क पे उतरो आग लगा दो। किसकी संपत्ति में? तो सरकार की संपत्ति में। सरकार तो बाप घर से लाती है, ये तो जनता की संपत्ति है नहीं। तो सेम हर जगह ये लोग करते हैं, अमेरिका में भी। अब एक आध दो पे अगर गोली चल जाए तो बोलेंगे कि भाई ये तो पीसफुल प्रोटेस्ट था, उसके ऊपर जनता के ऊपर क्या है, सरकार ने अपनी दमनकारी ताकतों का प्रयोग कर लिया। ठीक है, तो उन्होंने निंदा की और ये सारी की सारी हिंसा उन राज्यों में हो रही है जहाँ पे किनका शासन है, डेमोक्रेट्स का शासन है। केनोसा में, मिनियापोलिस में, पोर्टलैंड में, शिकागो में और न्यूयॉर्क में। यानी ऑब्वियस सी बात है डेमोक्रेटिक पार्टी इस हिंसा को इसलिए या तो वो नियंत्रित करने में सक्षम नहीं है या फिर वो इसलिए भड़कने दे रहे हैं ताकि इसका दोष केंद्र सरकार के ऊपर में क्या है, मढ़ा जा सके। लिटिल वंडर, तो इसमें आश्चर्य की बात नहीं है, that police brutality of the kind that was inflicted upon Jacob Blake. Jacob Blake police, मतलब कभी सर्च करो इन सभी का वीडियो फुटेज तो तुम लोग को आइडिया लगेगा कि हो क्या रहा है। और हम लोगों को भी इसके लिए तैयार रहना है। अगर हम लोग किसी भी घटना को मीडिया की नज़र से देखेंगे, अपनी बुद्धि नहीं लगाएंगे तो ठीक है। तुम लोगों में से किसी ने नया दौर देखी है? नया दौर दिलीप कुमार की फिल्म थी, साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना। किसी ने देखी या नहीं देखी है? अजीत कुमार ने देखी है। उस फिल्म में बड़ा बढ़िया संदेश है। उस फिल्म में बड़ा बढ़िया ये संदेश है कि टांगे चलाने वाला है ये दिलीप कुमार, टांगा चलाता है और एक साहूकार है जो बस खरीद के लाता है, ठीक है। और उसके बाद सभी लोगों को लगता है कि इस बस के आने से तो हमारा क्या है, धंधा ही चौपट हो जाएगा। तो फिर एक रेस होती है बस के बीच में और टांगे के बीच में कि कौन पहले पहुंचेगा, और अगर टांगा वाला पहले पहुंचा तो टांगे चलेंगे, अगर बस पहले पहुंची तो बस चलेगी। तो सोच के देखो कि तुम तो हीरो का ही पक्ष लोगे कि टांगा जीत जाए, टांगा जीत जाए, टांगा जीत जाए। आर्सन का मतलब आगजनी होता है मोनिका, लेकिन वो पूरी फिल्म क्या थी ना, लेफ्ट की इसी मानसिकता से थी कि कोई भी नई चीज़ आएगी तो रोज़गार ख़त्म हो जाएगा, कोई भी नौकरी मतलब खाने वाला ही, कंप्यूटर आया लोगों की नौकरी चली जाएगी। आज भारत को सबसे अधिक राजस्व कंप्यूटर से आता है, आईटी सेक्टर से आता है, लेकिन जब कंप्यूटर आई थी तो इन वामपंथियों ने क्या है, कंप्यूटर का भी विरोध किया था। तो वो पूरी फिल्म अब जा कर के देखोगे वामपंथ के नज़रिए से तो तुमको लगे अरे बाप रे बाप, ये लोग तो किसी भी नई चीज़ को सपोर्ट नहीं करता है कि ये हुआ रेलवे में प्राइवेट ट्रेनें चल रही, नौकरी ख़त्म हो जाएगा, धरती बर्बाद हो जाएगा। कंप्यूटर आएगा अब तो नौकरी ख़त्म हो जाएगा, धरती बर्बाद हो जाएगा। So this is the mindset that they try to push. चलिए, तो वहाँ पे उनका कहना है कि पुलिस से ज़्यादा खतरा है अपराधियों से कम, इसलिए वहाँ पे एक मिशन है डिफंड द पुलिस। खैर भारत में तो है पुलिस से ज़्यादा खतरा अपराधियों से कम है, चोरी होती तो हम लोग क्या है पुलिस के पास नहीं जाना चाहते हैं, बट अमेरिका में ऐसी स्थिति नहीं है। तो वहाँ पे आंदोलन चल रहा है कि पुलिस को पैसे देना बंद करो, पुलिस डिपार्टमेंट बंद करो। तो उनका कहना है कि ब्रुटैलिटी हुई जैकब ब्लेक के साथ, केनोशा में जो हुई वो ब्रुटैलिटी है, विस्कॉन्सिन में भी जो घटना हुई उसमें भी क्या है, पुलिस ने ही हिंसा की है।
Has continued to foment anger in the streets of the city, और इसके कारण लोगों का गुस्सा भड़क रहा है, फॉर्मेंट मतलब भड़क रहा है, और वो गलियों में आकर के अपना गुस्सा क्या है दिखा रहे हैं। And that Mister Trump's regular allusions to mob rule by thugs and associated with the Democratic Party is likely costing him what little support he might enjoy with minorities of all hues. तो माइनॉरिटीज ऑफ ऑल ह्यूज समझ गए ना, हर क्षेत्र के माइनॉरिटीज। और ये बार बार जब आरोप लगाते हैं कि भीड़ तंत्र है, ये सभी लोग अपराधी हैं जो सड़कों पे लूटपाट कर रहे हैं। मान लो कि विरोध प्रदर्शन समझ में आता है, लेकिन महंगे महंगे कपड़ों के शोरूम में घुस के, मोबाइल के शोरूम में घुस करके मोबाइल चुरा रहे हैं आप, तो इसको क्या कहेंगे? आपको तो ठग ही कहेंगे। ब्रुटैलिटी मतलब हिंसा होता है मोनिका बच्चा। देखो कल सभी लोग आओगे, कल सारे शब्दों को दोबारा बताएंगे, पढ़ाते वक्त हम समझा चुके हैं। So stay for a second, दोबारा इस वीडियो को देखोगे, जब जब वो शब्द आता है तब तब हम रुकते हैं। आगे देखेंगे, जब तीन नवंबर आएगा, it might take team Trump more than a vicious attack on mail in voting. तो अभी जो लेफ्ट है वो मेल इन वोटिंग का समर्थन किया ना, वो हमेशा टेक्नोलॉजी में पीछे जाते हैं, ईवीएम से चोरी होता है, वैलेट से हम लोग वोट करेंगे। उसी तरह से वहाँ पे कहना है कि अभी मेल इन वोटिंग होना चाहिए, लोग घर से क्या है डाक में चिट्ठी डाल के भेजेंगे और उससे वोटिंग होनी चाहिए। तो इसका विरोध कर रहे हैं। तो इसका कहना है कि तीन नवंबर को जब चुनाव होगा ना, तो मेल इन वोटिंग पे आक्रमण करके आप नहीं जीतिएगा। To prevent his broad sense of anger in multicultural America from drowning out its political ambition for a second term. तो इनकी जो राज वैचारिक मतलब इनका जो है ना पॉलिटिकल एम्बिशन है, राजनीतिक जो महत्वाकांक्षा है कि हम दोबारा चुनाव जीतेंगे, ये डूब जाएगा। कब डूब जाएगा बच्चा? जब तीन नवंबर आएगा, ठीक है। क्योंकि ये जो अमेरिका है वो मल्टीकल्चरल अमेरिका है, किसी बाप का, किसी एक व्यक्ति के बाप का नहीं है, ये सभी लोगों का है। तो डोनाल्ड ट्रंप का भी कहना है कि सभी लोगों का है, लेकिन उन्हीं लोगों का है जो कानूनी तौर पे आए हैं। ये मैक्सिकन्स का भी है, लेकिन उन्हीं मैक्सिकन्स का है जो सीमा के बॉर्डर को क्रॉस करके आए, ना कि बॉर्डर के नीचे से सुरंग खोद करके आए हैं। लेकिन नैरेटिव अपना अपना। तो थोड़ा अमेरिकन पॉलिटिक्स को फॉलो करो, कभी भी मनोरंजन के लिए क्या मसाला कम नहीं पड़ेगा। तो इस class को यहीं एंड करते हैं बच्चा। Vocab के लिए कल ज़रूर मिलना। कह नहीं सकते ट्रंप का जीतना भारत के लिए सही रहेगा, क्योंकि कमला हैरिस तो कश्मीर पे पाकिस्तान का समर्थन करती आई है, लेकिन देखते हैं कि वहाँ के लोग क्या सोचते हैं। ठीक है बच्चा, तो फिर इस class को यहीं पे एंड किया जाए। कल Vocab के लिए सभी लोग ज़रूर मिलना।